क्वेश्चन है what will be the difference between the total surface area of cone of radius 35 centimetre and the curved surface area देखिए क्वेश्चन में है कि एक कोन है, यानी कि एक शंकु है, जिसका हमें अंतर ज्ञात करना है उसके total surface area curved surface area में। ये एक शंकु है, ठीक है? और इसका हमें क्या दिया गया है? इसका हमें ये दिया गया है कि इसका रेडियस कितना है? पैंतीस सेंटीमीटर। देखिए यहाँ से एक ट्रिपलेट फॉर्म होता है, ये होता है सात, पैंतीस और सैंतीस। सात, पैंतीस, सैंतीस क्या होता है? एक ट्रिपलेट होता है। तो हम यहाँ से जानते हैं कि टी एस ए कितना होता है? टी एस ए कितना होता है? टी एस ए होता है आपका total surface area pi r into L plus R, यही होता है pi r into L plus R. अब देखिए बाईस बटा में सात इंटू पैंतीस इंटू एल कितना है? पैंतीस है और सॉरी सैंतीस है और आर कितना है? पैंतीस को ऐड कर लेंगे, बारह तीन तीन छः एक सात, सात से कितने बार में जाएगा? पाँच बार में, यानी कि एक सौ दस इंटू बहत्तर। जब इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? ग्यारह दूनी बाईस सतहत्तर और दो उनासी, कितना आ गया? उनासी बीस आ गया। अब यहाँ से हम सी एस ए निकाल लेंगे। सी एस ए क्या होता है मेरे दोस्त? पाई आर एल होता है। बाईस बटा में सात इंटू आर कितना हो जाएगा? पैंतीस, एल कितना हो जाएगा आपका? सैंतीस। सात पचे पैंतीस होगा, यानी कि एक सौ दस इंटू सैंतीस। जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो सतहत्तर और ग्यारह तीन तैंतीस, चार चालीस, यानी कि चार हज़ार सत्तर। अब क्या करेंगे? चार हज़ार सत्तर इसमें से माइनस करेंगे क्योंकि हमें इनका डिफरेंस पूछा है। ये हो जाएगा कितना आपका पाँच, ये हो जाएगा कितना आपका आठ और ये हो जाएगा कितना आपका तीन। अड़तीस पचास centimetre square option number B जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ट्रिपलेट आपको याद होना, याद करना पड़ेगा, का, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कम से कम बीस और दस और ट्रिपलेट और दस इवेंट ट्रिपलेट ये आपको याद करना पड़ेगा।